हेलो दोस्तों, नमस्कार। PRAKASH SIR HINDI पर आप सभी का स्वागत है। साथियों, hindi vyakaran के पिछली परीक्षा में पूछे गए प्रश्न व्याख्या सहित के हमने 25 वीडियो पढ़े हैं। 25 वीडियो में हमने hindi vyakaran के अनेक पॉइंटों के जो पिछली परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं उनको व्याख्या सहित पढ़ा है, उनका अध्ययन किया है। 26वें पार्ट में हम उपसर्ग एवं Pratyay से संबंधित जितने भी प्रश्न पिछली परीक्षा में पूछे गए हैं उनका व्याख्या सहित अध्ययन करेंगे। hindi vyakaran का पाँच सौ तैंतालीसवां प्रश्न है और ये पार्ट छब्बीसवां है जिसमें उपसर्ग एवं Pratyay से संबंधित हम अध्ययन करेंगे। पाँच सौ तैंतालीसवां प्रश्न है, निम्न विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो अन उपसर्ग से बना सही शब्द है। तो यहाँ पर अन उपसर्ग से बना हुआ शब्द है अनंत, अन धन अंत, अन प्लस अंत। अनंत शब्द अन उपसर्ग से बना सही शब्द है। उपसर्ग कुछ शब्दांश होते हैं जो किसी के पहले जुड़कर उनके अर्थ में कई तरह के परिवर्तन या फिर विशेषता ला देते ला देते हैं। अनंत शब्द में अन उपसर्ग है, अंत मूल शब्द है। उपसर्ग उस शब्दांश को कहते हैं जो किसी शब्द के पहले जुड़कर के उसके अर्थ में परिवर्तन या विशेषता ला देते हैं। पाँच सौ चौवालीसवां प्रश्न है, चरण शब्द में कौन सा Pratyay है? जो चरण शब्द में Pratyay है डी अन, इस न के नीचे हलंत नहीं है। चरण में अन Pratyay है, ये करणवाचक संज्ञा बनाने वाले कृत Pratyay के अंतर्गत आता है। Pratyay शब्दों के बाद जो अक्षर या अक्षर समूह लगाया जाता है वे Pratyay कहलाते हैं। चरण शब्द में अन Pratyay है जो कि करणवाचक संज्ञा बनाने वाले कृत Pratyay के अंदर इसको शामिल किया जाता है। Pratyay किसे कहते हैं? शब्दों का वह समूह, वर्णों का वह समूह जो किसी शब्द के बाद में लगाया जाता है और अर्थ में बदलाव करता है, परिवर्तन लाता है, उसे ही Pratyay कहते हैं। पाँच सौ पैंतालीसवां प्रश्न है, निम्न विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो उपसर्ग का सही विकल्प नहीं है। तो इनमें से डी पुष्पित जो शब्द है इनमें उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया है। जैसे व्यसन, निडर और परिविधा में उपसर्ग का प्रयोग किया गया है, लेकिन पुष्पित में उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया है। दिए गए विकल्पों में क्रमशः व्यसन में वि उपसर्ग है, निडर में नि उपसर्ग है और परविधा में पर उपसर्ग है, लेकिन पुष्पित शब्द बिना उपसर्ग के है, अर्थात पुष्पित यानी डी विकल्प इसमें गलत है। उपसर्ग जो किसी शब्द के पहले आकर विशेष अर्थ प्रकट करते हैं उपसर्ग कहलाते हैं। पुष्प प्लस इत Pratyay से बना शब्द पुष्पित है। उपसर्ग किसे कहते हैं? वह शब्दांश जो शब्द के पहले लाकर उसके अर्थ में बदलाव कर देता है उसे उपसर्ग कहते हैं। Pratyay जो शब्द के बाद में लगकर के नया शब्द का निर्माण करता है, अर्थ में परिवर्तन लाता है, उसे Pratyay कहते हैं। जो पुष्पित शब्द है इसमें उपसर्ग नहीं होकर के इसमें Pratyay है। पुष्प प्लस इत, इसमें इत Pratyay है। पांच सौ छियालीसवां प्रश्न है, फुर्तीला शब्द में Pratyay है। फुर्तीला शब्द में कौन सा Pratyay है? तो फुर्तीला शब्द में ईला Pratyay है। फुर्तीला शब्द में ईला Pratyay है। फुर्तीला शब्द में ईला Pratyay है। Pratyay मूल शब्दों के बाद जो अक्षर या अक्षर समूह लगाया जाता है उसे Pratyay कहते हैं। Pratyay दो शब्दों से बना है, प्रति प्लस आई। प्रति का अर्थ साथ में और पर का अर्थ होता है बाद में। प्रति का अर्थ होता है साथ में या फिर पर बाद में, और आई का अर्थ होता है चलने वाला। अतएव Pratyay का अर्थ है शब्दों के साथ या पर बाद में चलने वाला या लगने वाला Pratyay कहलाता है। Pratyay उपसर्गों की तरह अविकारी शब्दांश है जो शब्दों के बाद जोड़े जाते हैं। जैसे भला शब्द में आई Pratyay लगाने से भलाई शब्द बनता है या Pratyay आई है। तो दोस्तों फुर्तीला शब्द में ईला Pratyay है। Pratyay किसे कहते हैं कि वह अक्षर या अक्षर समूह जो किसी मूल शब्द के बाद में लगता है और उसकी सहायता से नया शब्द बन जाता है। Pratyay शब्द में दो शब्द हैं, प्रति प्लस आई। प्रति का अर्थ होता है साथ में या पर बाद में, और आई का अर्थ होता है चलने वाला। इस प्रकार से Pratyay का अर्थ हुआ कि शब्द के साथ में चलने वाला या शब्द के बाद में चलने वाला या लगने वाला जो शब्दांश होता है उसे Pratyay कहते हैं। यानी शब्द के बाद में लगने वाला जो शब्दांश होता है उसको Pratyay कहते हैं। Pratyay भी उपसर्ग की तरह अविकारी शब्दांश है। ये शब्दों के बाद में और पहले जोड़े जाते हैं। जैसे कि आई Pratyay है तो आई से आई Pratyay है जिसको हम भला शब्द के बाद में जोड़ते हैं तो नया शब्द बनता है भलाई। मूलतः Pratyay के दो प्रकार हैं, कृत Pratyay और तद्धित Pratyay. इनसे शब्द की शब्दों की रचना होती है। Pratyay दो प्रकार के होते हैं, कृत Pratyay और तद्धित Pratyay. कृत Pratyay मूल धातु या क्रिया के बाद में जुड़ते हैं और तद्धित Pratyay संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और अव्यय के बाद में जोड़े जाते हैं, जुड़ते हैं। यानी क्रिया या धातु के बाद में जो Pratyay जुड़ते हैं उनको कृत Pratyay कहते हैं। साथ में ही संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या अव्यय के बाद में जुड़ने वाले जो Pratyay होते हैं उनको तद्धित Pratyay कहते हैं। पाँच सौ सैंतालीसवां प्रश्न है, निर्विकार शब्द में उपसर्ग है। निर्विकार शब्द में उपसर्ग कौन सा है? तो सही विकल्प है डी, निर। र के नीचे हलंत लगा हुआ है, निर प्लस है विकार, जिसमें कोई विकार नहीं होता है उसे निर्विकार कहते हैं।
निर्विकार शब्द में निरुपसर्ग है। निरुपसर्ग का अर्थ होता है निषेध, बाहर रहित होता है। उपसर्ग ऐसे शब्दांश जो कि शब्द के प्रारंभ में जुड़कर मूल शब्द के अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, अर्थात नए शब्द का निर्माण करते हैं, उन्हें उपसर्ग कहते हैं। निर्विकार में निरुपसर्ग है, निर का अर्थ होता है निषेध। उपसर्ग किसे कहते हैं कि वह शब्दांश जो शब्द के पहले जुड़ करके अर्थ में बदलाव या परिवर्तन कर देता है उसे उपसर्ग कहते हैं। उपसर्गों की सहायता, उपसर्गों की सहायता से नए शब्दों का निर्माण किया जाता है। हिंदी भाषा में जो उपसर्ग मिलते हैं वे संस्कृत और उर्दू भाषा के हैं। इनकी संख्या इस प्रकार निश्चित की गई है। संस्कृत उपसर्ग 19, हिंदी उपसर्ग 10 और उर्दू उपसर्ग 12। पाँच सौ अड़तालीसवां प्रश्न है, नेपाली शब्द में कौन सा Pratyay है? तो नेपाली शब्द में Pratyay है सी विकल्प सही है, ई दीर्घ ई नेपाली शब्द में Pratyay है। नेपाली शब्द में ई Pratyay है। शब्दों के बाद जो अक्षर या अक्षर समूह लगाया जाता है उसे Pratyay कहते हैं। Pratyay दो शब्दों से बनाया, प्रति प्लस आई। प्रति का अर्थ होता है साथ में या पर बाद में, आई का अर्थ होता है चलने वाला या लगने वाला। तो जो शब्द, जो वर्ण, जो अक्षर या अक्षर समूह किसी शब्द के बाद में जुड़ता है तो उसे Pratyay कहते हैं। Pratyay भी नए शब्द का निर्माण करने में अपनी भूमिका निभाते हैं। प्रति शब्द, Pratyay शब्द दो शब्दों से मिलकर के बनाए, प्रति प्लस आई। प्रति का अर्थ होता है साथ में या बाद में लगने वाला, आई का अर्थ होता है चलने वाला। मूलतः Pratyay के दो प्रकार हैं, कृत Pratyay और तद्धित Pratyay. कृत Pratyay किसे कहेंगे? क्रिया या धातु के अंत में प्रयुक्त होने वाले Pratyay को कृत Pratyay कहते हैं। तद्धित Pratyay संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के अंत में लगने वाले Pratyay को तद्धित Pratyay कहा जाता है। Pratyay मूल रूप से दो प्रकार के होते हैं, कृत Pratyay और तद्धित Pratyay. कृत Pratyay उस Pratyay को कहते हैं जो किसी क्रिया या धातु के अंत में लगकर के नया शब्द बनाने में अपनी भूमिका निभाता है, और तद्धित Pratyay उस Pratyay को कहते हैं जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और अव्यय के बाद में लगकर के नए शब्द निर्माण में अपनी भूमिका निभाते हैं। यानी क्रिया या धातु के बाद में जो Pratyay लगेगा उसे कृत Pratyay कहेंगे। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और अव्यय के बाद में जो Pratyay लगेगा उसको तद्धित Pratyay कहा जाता है। पाँच सौ उनचासवां प्रश्न है, निम्न विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो Pratyay से बने शब्द का सही विकल्प नहीं है। तो इसमें धार्मिक में एक Pratyay है, पाठक में अक Pratyay है, शालीनता में ता Pratyay है, लेकिन कुख्यात के अंदर कोई Pratyay नहीं है। तो यहाँ पर डी विकल्प सही हो जाएगा क्योंकि इसमें Pratyay नहीं है। कुख्यात Pratyay से बने शब्द का सही विकल्प नहीं है, बल्कि इसमें कु उपसर्ग लगा हुआ है, जबकि अन्य सभी विकल्पों में धार्मिक में एक, पाठक में अक और शालीनता में तरते पर, ता Pratyay लगा है।
तो दोस्तों कुख्यात में को उपसर्ग है लेकिन इसमें कोई प्रत्यय का प्रयोग नहीं किया गया है। पाँच सौ पचासवां प्रश्न है, निम्न विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो उपसर्ग से बने शब्द का सही विकल्प नहीं है। यानी उपसर्ग का प्रयोग जिसमें सही नहीं हुआ है उसको, उस विकल्प को हमें छांटना है। तो इनमें से जो सी विकल्प है चटनी, इसमें किसी प्रकार से उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। आरोग्य में आ उपसर्ग है, दुर्जन में दुर उपसर्ग है और पचरंगा में, पचरंगा में यहाँ पर पच उपसर्ग है। चटनी उपसर्ग से बने शब्द का सही विकल्प नहीं है क्योंकि इसमें उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। उपसर्ग उस शब्दांश या अव्यय को कहते हैं जो किसी शब्द के पहले आकर उसका विशेष अर्थ प्रकट करते हैं। जो शब्दांश किसी शब्द के पहले लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन ला देता है, विशेषता प्रकट कर देता है या बदलाव कर देता है, उसे उपसर्ग कहते हैं। चटनी शब्द में उपसर्ग प्रयोग नहीं हुआ है। पाँच सौ इक्यावनवा प्रश्न है, अवघट शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो अवघट शब्द में ए विकल्प सही है, औ उपसर्ग है। अवघट शब्द में औ उपसर्ग है। उपसर्ग उस शब्दांश या अव्यय को कहते हैं जो किसी शब्द के पहले आकर के उसके अर्थ में विशेषता प्रकट करता है। उपसर्गों की संख्या संस्कृत में उपसर्ग उन्नीस, हिंदी में उपसर्ग दस और उर्दू के उपसर्ग बारह हैं, जो हमारी हिंदी भाषा में प्रयुक्त होते हैं, प्रयोग में लिए जाते हैं। पाँच सौ बावनवा प्रश्न है, एक में उपसर्ग का प्रयोग है। एक में उपसर्ग का प्रयोग है, केवल एक ऐसा, इन चार विकल्पों में से एक ऐसा विकल्प है जिसमें उपसर्ग का प्रयोग किया गया है, तो सही विकल्प है डी, कुढंग में उपसर्ग का प्रयोग किया गया है जिसमें को उपसर्ग है। कुढंग में को उपसर्ग है, शेष में उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया है। पाँच सौ तैतालीस, पाँच सौ तिरपनवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शब्द में तद्धित प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ पर डी विकल्प सही है, वासुदेव। वासुदेव में तद्धित प्रत्यय का प्रयोग हुआ है क्योंकि तद्धित प्रत्यय संज्ञा सर्वनाम विशेषण के बाद में, तद्धित प्रत्यय उस प्रत्यय को कहते हैं जो संज्ञा सर्वनाम विशेषण के बाद में लगता है। कृत प्रत्यय उस प्रत्यय को कहते हैं जो धातु या क्रिया शब्द के बाद में लगता है। वासुदेव शब्द में तद्धित प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। पूज्य, यहाँ पर मूल शब्द पूज एक क्रिया यानी धातु है जिसमें कृत प्रत्यय यह जुड़ने से बना शब्द पूज्य कृदंत शब्द कहा जाएगा। पहला विकल्प है पूज्य जिसमें ये प्रत्यय हैं, ये प्रत्यय यहाँ पर जो ये प्रत्यय है ये कृत प्रत्यय है क्योंकि यहाँ पर जो पूज्य शब्द है, पूज्य शब्द बना है वो पूजा से बना है।
पाठक शब्द के अंत में अक Pratyay लगा है जो कि कृत Pratyay है। पाठक में पठ धातु में अक Pratyay लगाकर पाठक शब्द बना है। करणीय में ये Pratyay लगा करके करणीय शब्द बना है। तो दोस्तों पूज्य में कृत Pratyay यह है, करणीय में ये कृत Pratyay है, पाठक में अक कृत Pratyay है, लेकिन वासुदेव में कृत Pratyay नहीं है। इसमें तद्धित Pratyay का प्रयोग किया गया है। तद्धित Pratyay संज्ञा सर्वनाम विशेषण के अंत में लगने वाले Pratyay को तद्धित Pratyay कहा जाता है और उनके मेल से बने शब्द को तद्धितांत कहा जाता है। जो Pratyay संज्ञा सर्वनाम विशेषण के बाद में लगता है उसको तद्धित Pratyay कहते हैं और तद्धित Pratyay बनने से जो नया शब्द बनता है उसको तद्धितांत Pratyay कहा जाता है। कृत Pratyay कृत Pratyay धातु के साथ जुड़ते हैं। वे शब्द जो धातुओं के अंत में जुड़कर नए शब्दों की रचना करते हैं कृत Pratyay कहलाते हैं। कृत Pratyay से बने शब्द कृदंत कहलाते हैं। कृत Pratyay उन प्रत्ययों को कहा जाता है जो किसी धातु या क्रिया शब्द के बाद में जुड़ते हैं, उन्हें कृत Pratyay कहते हैं और कृत Pratyay जुड़ने से जो नया शब्द बनता है उन्हें कृदंत शब्द कहा जाता है। जैसे लड़ प्लस आई, तो लड़ यहाँ पर धातु है और आई Pratyay है, तो लड़ प्लस आई से नया शब्द बना लड़ाई, तो आई Pratyay है, ये धातु के बाद में लग रहा है तो इसलिए हम इसको कृत Pratyay कहेंगे और जो नया शब्द बना है लड़ाई, तो इसको हम कृदंत शब्द कहेंगे। पाँच सौ चौवनवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शब्द में उपसर्ग नहीं लगा है? जिस शब्द में उपसर्ग नहीं लगा है उस विकल्प का आपने चयन करना है। तो दर्शन में उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है, नपुंसक में नया उपसर्ग है, अतिशय में अति उपसर्ग है और समालोचना में सम उपसर्ग है। निम्न में दर्शन शब्द में उपसर्ग नहीं लगा है, सभी शेष विकल्पों में उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। upsarg किसे कहते हैं? जो शब्दांश किसी शब्द के पहले लगकर के अर्थ में विशेषता प्रकट करता है या बदलाव कर देता है उसे उपसर्ग कहते हैं। उपसर्ग उप प्लस सर्ग से बना है। उपसर्ग दो शब्दों से मिलकर के बना है, उप प्लस सर्ग। उप का अर्थ होता है समीप और सर्ग का अर्थ होता है सृष्टि करना या निर्माण करना। किसी शब्द के समीप आकर नया शब्द बनाना ही उपसर्ग कहलाता है। अतिशय में अति उपसर्ग है, समालोचना में सम उपसर्ग है, मैं के नीचे हलंत रहेगा, नपुंसक में न उपसर्ग है। अगला पाँच सौ पचपनवा प्रश्न है, अर्थ निर्दिष्ट करने की दृष्टि निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग अन्य तीन से भिन्न है? इनमें से ऐसा कौन सा उपसर्ग है जो कि अन्य तीन से भिन्न है? तो यहाँ पर जो सी उपसर्ग है, सी विकल्प है जिसमें परि उपसर्ग दिया गया है, ये परि उपसर्ग अव, अप और दुर उपसर्ग से भिन्न है। अर्थ निर्दिष्ट करने की दृष्टि से परि उपसर्ग अन्य तीन इन उपसर्गों से भिन्न है। उपसर्ग और उपसर्ग का अर्थ और उपसर्ग से बना जो शब्द है उनके बारे में हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे। तो परि उपसर्ग होता है, परि का अर्थ होता है आसपास या चारों ओर या पूर्ण। परि उपसर्ग से बने शब्द हैं जैसे परिक्रमा, परि प्लस कर्मा, परिदर्शन, परि प्लस दर्शन, परिपूर्ण, परिणाम। अव उपसर्ग है जिसका अर्थ होता है हीनता, अनादर, पतन। अव से बने हुए शब्द हैं अवगत, अव प्लस गत, अवलोकन, अव प्लस लोकन, अवरोहण, अवनति, अवशेष। अव उपसर्ग है, अप उपसर्ग है जिसका अर्थ होता है लघुता, अभाव या विरुद्ध। अप उपसर्ग से बने हुए शब्द हैं जैसे अपमान, अप प्लस मान, अप शब्द, अप प्लस शब्द, अपहरण, अपयश, अपकरण। तो इनमें सभी में अप उपसर्ग है। दुर उपसर्ग होता है जिसका अर्थ होता है बुरा, कठिन, दुष्ट, हीन। दुर से बने हुए शब्द हैं जैसे दुर्वस्था, दुर प्लस अवस्था, रे के नीचे हलंत आएगा, दुर्दशा, दुर प्लस दशा, दुर्लभ, दुर प्लस लाभ, दुर्गुण, दुर प्लस गुण। तो दो, दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पर जो परि उपसर्ग है ये अन्य तीन उपसर्गों के उपसर्गों से अर्थ के आधार पर इनसे अलग है, क्योंकि हम देख पा रहे हैं कि जो अव, अप और दुर उपसर्ग है इनमें हीनता, लघुता और बुरा, कठिन, दुष्ट, हीनता इस प्रकार का अर्थ हो रहा है, जबकि जो परि उपसर्ग है इसका अर्थ होता है आसपास या चारों ओर या पूर्ण। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने पिछली परीक्षा में पूछे गए जो महत्वपूर्ण उपसर्ग और प्रत्यय से संबंधित प्रश्न हैं जिनका हम अध्ययन कर रहे हैं। पाँच सौ पचपनवा प्रश्न का हमने अध्ययन किया है। अब इससे नेक्स्ट जो प्रश्न है वह है पाँच सौ छप्पनवा प्रश्न जिसका अध्ययन हम करेंगे। पाँच सौ छप्पनवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन तद्धित प्रत्यय वाला शब्द नहीं है? यानी तद्धित प्रत्यय का इसमें प्रयोग नहीं किया गया। तद्धित प्रत्यय कहाँ लगता है? वह प्रत्यय जो संज्ञा सर्वनाम विशेषण के बाद में लगता है उसको तद्धित प्रत्यय कहते हैं। तो संज्ञा सर्वनाम विशेषण के बाद में प्रत्यय लगकर के बना हुआ शब्द इनमें से कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर डी सजावट नहीं है, क्योंकि सजना एक क्रिया होती है। पौरुषेय, शिक्षक और मायावी ये तद्धित प्रत्यय से बने हुए शब्द हैं। सजावट तद्धित प्रत्यय वाला शब्द नहीं है। सजावट में कृदंत प्रत्यय है, सजावट में सज मूल शब्द है और आवट प्रत्यय है।
तो कृत Pratyay किसी धातु या क्रिया के बाद में लगता है, उसे कृत Pratyay कहते हैं। Pratyay वे शब्दांश होते हैं जो दूसरे शब्दों के अंत में जुड़कर अपनी प्रकृति के अनुसार, अपनी, अपने स्वभाव के अनुसार शब्द के अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, उन्हें Pratyay कहते हैं। यानी वे शब्दांश जो किसी शब्द के बाद में जुड़ करके अपनी प्रकृति या अपने स्वभाव के अनुसार उस शब्द के अर्थ में बदलाव कर देते हैं और नए शब्द का निर्माण कर देते हैं, उनको Pratyay कहते हैं। Pratyay के दो भेद हैं, कृत Pratyay और तद्धित Pratyay. कृत Pratyay उन प्रत्ययों को कहा जाता है जो किसी धातु या क्रिया शब्द के बाद में जुड़ करके नया शब्द का निर्माण करते हैं, उनको कृत Pratyay कहते हैं। और तद्धित Pratyay उन प्रत्ययों को कहते हैं जो किसी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण शब्द के बाद में जुड़ करके नया शब्द बनाते हैं, उनको तद्धित Pratyay कहा जाता है। कृत Pratyay से जो शब्द बनता है उसको कृदंत कहते हैं और तद्धित Pratyay लगने से जो नया शब्द बनता है उसको तद्धितांत शब्द कहा जाता है। पांच सौ सत्तावनवां प्रश्न है, निम्न विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो Pratyay का सही विकल्प नहीं है। तो इनमें से जो डी विकल्प है भरपाई, इनमें Pratyay का प्रयोग नहीं हुआ है। मिठास, पठित और चौड़ाई में Pratyay का प्रयोग हुआ है। भरपाई शब्द में किसी Pratyay का प्रयोग नहीं हुआ है, अतः ये Pratyay का सही विकल्प नहीं है। शेष जो अन्य तीन विकल्प हैं उनमें कौन-कौन सा Pratyay है उसके बारे में हम पढ़ते हैं। जैसे मिठास शब्द है, इसमें आस Pratyay है, पठित में इत Pratyay है, चौड़ाई में आई Pratyay है। पाँच सौ अट्ठावनवां प्रश्न है, कजरौटा शब्द में कौन सा Pratyay है? तो कजरौटा शब्द में ए विकल्प सही है, औटा Pratyay है। कजरोटा शब्द में औटा Pratyay है। शब्द के बाद में, शब्द के बाद में जो अक्षर या अक्षरों का समूह लगाया जाता है उसे Pratyay कहते हैं। Pratyay के दो भेद होते हैं, दो प्रकार के Pratyay होते हैं, कृत Pratyay और तद्धित Pratyay. तो Pratyay किसे कहते हैं कि वह अक्षर या अक्षरों का समूह है, यानी वह शब्दांश जो किसी शब्द के बाद में लग करके नए शब्द का निर्माण करते हैं और अर्थ में बदलाव ला देते हैं, उन्हें Pratyay कहा जाता है। Pratyay के दो भेद होते हैं, कृत Pratyay और तद्धित Pratyay. कृत Pratyay उन प्रत्ययों को कहा जाता है जो किसी धातु या क्रिया शब्द के बाद में लग करके नए शब्द का निर्माण करते हैं। कृत Pratyay से बना हुआ जो शब्द होता है उसको कृदांत कहते हैं, कृदंत कहते हैं। तद्धित Pratyay उन उपसर्गों को कहा जाता है जो किसी शब्द के बाद में, तद्धित Pratyay उन प्रत्ययों को कहा जाता है जो किसी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण के बाद में लगते हैं और नए शब्द का निर्माण करते हैं, अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं।
तद्धित Pratyay लगने से जो नया शब्द बनता है उनको तद्धितांत कहा जाता है। क्रिया या धातु के अंत में प्रयुक्त होने वाले प्रत्ययों को कृत Pratyay कहते हैं। हिंदी में कृत Pratyay इस प्रकार से हैं। हिंदी के जो कृत Pratyay हैं कौन कौन से हैं, जैसे ए, अंत, आक, आका, ऐसा, इत, एत, ओड़ा, ओड़, अवता, अवना, अवनी, वैया, सार, हार, आप, आना इत्यादि जो Pratyay हैं ये हिंदी में कृत Pratyay हैं। पाँच सौ उनसठवां प्रश्न है, निम्न विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो Pratyay से बने शब्द का सही विकल्प नहीं है। Pratyay से बना हुआ सही शब्द कौन सा नहीं है? तो इनमें से सी विकल्प सही है, कमसीन में Pratyay का प्रयोग नहीं हुआ है। कमसीन शब्द Pratyay से बने शब्द का सही विकल्प नहीं है, जबकि जैसे चढ़ान में आन Pratyay है, बैठा में आ Pratyay है और ठकुराई में आई Pratyay है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने Pratyay और upsarg से संबंधित पिछली परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों को व्याख्या सहित पढ़ाया, अध्ययन किया है। दोस्तों इनसे संबंधित upsarg और Pratyay से संबंधित और जो प्रश्न बचे हैं उनको हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। दोस्तों इन वीडियोस को देख करके बहुत ही आसानी से आप अपना रिवीजन कर सकते हैं। जो भी साथी तैयारी कर रहा है अवश्य ही उनको ये पिछली परीक्षा में पूछे गए व्याख्या सहित के वीडियोस देखना चाहिए ताकि हमारा अच्छा रिवीजन हो सके, क्योंकि हर परीक्षा ऑब्जेक्टिव होती है।